ऊर्जा वृद्धि और ऊर्जा संतुलन के लिए इस reiki ध्यान में आपका स्वागत है। एक आरामदायक अवस्था ग्रहण कर लें। अपने बदन को बिल्कुल ढीला छोड़ दें। अपनी आंखें बंद कर लें और आप जिसमें भी आस्था रखते हैं, जिन भी दिव्य शक्तियों को, अपने गुरुओं को, अपने पितरों को, सबको याद करें। सबका आशीर्वाद लें कि वह आपको इस ध्यान में भरपूर शक्ति प्रदान करें। ध्यान शुरू करने से पहले आपने जाने अनजाने में कभी भी किसी भी जन्म में किसी के लिए कोई भी नकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न करी हो, उन सब से क्षमा मांगे। और जिस किसी ने कभी भी आपके लिए या आपसे संबंधित किसी भी चीज के लिए कोई भी नकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न करी हो, उन सब को क्षमा करें। अपने दोनों हाथ आपस में मलकर हाथों की ऊर्जा बढ़ा लें और हाथों को ऊपर करके दिव्य शक्तियों का आवाहन करें। धीरे धीरे अपने हाथ नीचे लेकर आएं। हाथ नीचे लाते हुए ऊर्जा के प्रवाह की कामना और कल्पना भी करें। पहली पोजीशन पर हाथ रख दें, आंखों पर। अब लगातार प्रवाह की कामना और कल्पना करते रहें। साथ ही साथ कल्पना करें कि सारी नकारात्मक ऊर्जा धुएं की तरह आपसे दूर हो रही है और एक उज्जवल सकारात्मक ऊर्जा बिल्कुल संतुलित स्थिति में आपके पूरे शरीर में भरती जा रही है। आपका आभा मंडल भी और चमकदार होता जा रहा है और बड़ा होता जा रहा है। लगातार प्रवाह की कल्पना करते रहें कि आपसे होकर, आपके हाथों से होकर आंखों के आसपास के सारे क्षेत्र की हीलिंग कर रहा है।
अगली पोजीशन पर जाने से पहले अपने मन में बोलें, आंखें, आंखों से संबंधित सब कुछ संतुलित सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण है। पूरे आभा मंडल में भी और ज्यादा संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा भर गई है। अब एक एक करके अपने दोनों हाथ अपने कानों पर रख लें। फिर से प्रवाह की कल्पना करें कि आपके हाथों से आपके कानों में और कानों के आसपास के पूरे क्षेत्र में जा रहा है। जहां भी यह ऊर्जा का प्रवाह जा रहा है वहां पर ऊर्जा सकारात्मक हो रही है, नकारात्मक ऊर्जा धुएं की तरह दूर जा रही है, संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा भरती जा रही है। अगली पोजीशन पर जाने से पहले मन में बोले, कान, कान से संबंधित सब कुछ और कानों के आसपास का सारा क्षेत्र, पूरा मस्तिष्क और उसके आसपास का पूरा आभा मंडल और संपूर्ण आभा मंडल अच्छी तरह ऊर्जान्वित हो गया है। संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण है, पहले से बेहतर है। अब दोनों हाथों को अपने गालों पर रख लें। ऊर्जा के प्रवाह को हाथों से अपने पूरे चेहरे पर जाते हुए महसूस करें। कल्पना करें कि चेहरे, चेहरे के आसपास नाक, मुंह, दांत, जबड़े, जीभ, पूरा अंदर का मुंह, सब कुछ अच्छी तरह हील हो रहा है। यहां पर सकारात्मक ऊर्जा भरती जा रही है। अगर कोई नकारात्मक ऊर्जा है वह धुएं की तरह दूर होती जा रही है।
अगली पोजीशन पर जाने से पहले मन में बोलें और कल्पना भी करें कि चेहरे और चेहरे के आसपास के पूरे शरीर में संतुलित सकारात्मक ऊर्जा भर गई है। पूरे आभा मंडल में भी और ज्यादा संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा भर गई है। अब एक एक करके अपने दोनों हाथ अपने सर के आगे की तरफ रख दें, कनपट्टियों पर। ऊर्जा के प्रवाह को अपने ऊपर आते हुए महसूस करें और आपके हाथों से अपने सर के तरफ जाते हुए महसूस करें। कल्पना करें कि यह ऊर्जा का प्रवाह आपके सर में सारी नकारात्मक ऊर्जा हटा रहा है और संतुलित सकारात्मक ऊर्जा सर में भरती जा रही है। सर के साथ साथ सहस्त्रार चक्र जो कि बैंगनी रंग का है, सर के ऊपर की ओर जाता हुआ, वह भी अच्छी तरह सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण हो रहा है। अगली पोजीशन पर जाने से पहले मन में बोलें, सर के आगे का भाग और सहस्त्रार चक्र संतुलित सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण है। अब एक एक करके अपने दोनों हाथ अगली पोजीशन पर ले आएं, सर के पीछे की ओर। ऊर्जा के प्रवाह को हाथों से सर के पीछे की ओर जाते हुए कल्पना करें। नकारात्मक ऊर्जा को धुएं की तरह दूर जाते हुए विजुअलाइज करें और सकारात्मक ऊर्जा को पूरे सर में पीछे की ओर, आगे की ओर, ब्रेन में, सारे इंटरनल ऑर्गन में हर जगह भरते हुए विजुअलाइज करें। साथ साथ सहस्त्रार चक्र को और चमकदार और बड़ा होते हुए विजुअलाइज करते रहें।
अब मन में बोले, पूरा सर और सहस्त्रार चक्र सकारात्मक संतुलित ऊर्जा से परिपूर्ण है। अब एक हाथ सर के आगे की ओर रख लें और एक हाथ सर के पीछे की ओर आज्ञा चक्र की हीलिंग करने के लिए। इस पोजीशन पर भी सकारात्मक ऊर्जा को अपने हाथों से आज्ञा चक्र में जाते हुए विजुअलाइज करें। आज्ञा चक्र को गाढ़े नीले रंग में, इंडिगो कलर में चमकदार होता हुआ और बड़ा होता हुआ विजुअलाइज करते रहें। अब मन में बोले, आज्ञा चक्र की सारी ऊर्जा संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण है। अब एक एक करके अपने हाथ गर्दन के आगे और पीछे की ओर रख दें विशुद्ध चक्र की हीलिंग के लिए। नीले रंग के विशुद्ध चक्र को गर्दन से आगे और पीछे की ओर दोनों तरफ सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण होते हुए विजुअलाइज करते रहें।
ऊर्जा के प्रवाह को महसूस करें। नकारात्मक ऊर्जा को धुएं की तरह दूर जाते हुए विजुअलाइज करें और सकारात्मक चमकदार ऊर्जा को पूरे एरिया में भरते हुए विजुअलाइज करते रहें। अब मन में बोलें, गर्दन और विशुद्ध चक्र संतुलित सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण है। अब एक एक करके अपने हाथ छाती के ऊपर थाइमस और हार्ट पोजीशन पर रख दें। दिव्य ऊर्जा के प्रवाह को अपने हाथों से होते हुए अपनी छाती में, छाती के सारे अंदरूनी अंगों में, थाइमस ग्लैंड में, हार्ट में, रिब केज में, हर जगह जाते हुए विजुअलाइज करें। इस क्षेत्र में हरे रंग के अनाहत चक्र को छाती के आगे की ओर और शरीर के पीछे की ओर हरे रंग में अच्छी तरह ऊर्जा से परिपूर्ण होते हुए विजुअलाइज करते रहें। नकारात्मक ऊर्जा को धुएं की तरह दूर जाते हुए विजुअलाइज करें और पूरे क्षेत्र को संतुलित सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण होते हुए कल्पना करते रहें।
अब मन में बोलें, थाइमस और हार्ट की पोजीशन के क्षेत्र में संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा परिपूर्ण हो गई है। अब एक एक करके अपने हाथ अगली पोजीशन पर ले आएं, सोलर प्लेक्सस और नेवल पर। इस पोजीशन पर मणिपुर चक्र, सारा शरीर और सारे अंदरूनी अंगों पर ऊर्जा जाते हुए महसूस करें। कल्पना करें कि ऊर्जा का प्रवाह आपके ऊपर आ रहा है और हाथों से होकर मणिपुर चक्र के क्षेत्र में शरीर में पेट, पैंक्रियाज, लिवर, स्प्लीन हर जगह जा रहा है और साथ ही साथ नाभि के आसपास के भी पूरे क्षेत्र में जा रहा है। पीले रंग के मणिपुर चक्र को सोलर प्लेक्सस रीजन में शरीर के आगे और पीछे की ओर अच्छी तरह ऊर्जा से परिपूर्ण विजुअलाइज करें। अब मन में बोलें, सोलर प्लेक्सस और नेवल पोजीशन पर सारा शरीर और मणिपुर चक्र अच्छी तरह हील हो गए हैं, संतुलित सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण है। अब एक एक करके अपने हाथ अगली पोजीशन पर रख दें, स्वाधिष्ठान चक्र और मूलाधार चक्र के ऊपर। ऊर्जा के प्रवाह को लगातार स्वाधिष्ठान चक्र और मूलाधार चक्र पर जाते हुए विजुअलाइज करते रहें। नकारात्मक ऊर्जा को दूर जाते हुए विजुअलाइज करें, संतुलित सकारात्मक ऊर्जा परिपूर्ण होते हुए विजुअलाइज करें। शरीर के साथ साथ स्वाधिष्ठान चक्र जो कि नारंगी रंग का है और मूलाधार चक्र जो कि लाल रंग का है, दोनों को एक साथ संतुलित सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण होते हुए कल्पना करें।
अब मन में बोलें, स्वाधिष्ठान चक्र और मूलाधार चक्र के क्षेत्र में शरीर, आभा मंडल और चक्र संतुलित सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण है। अब एक एक करके अपने दोनों हाथ अगली पोजीशन पर रख दें। Position lungs. Divya ऊर्जा का प्रवाह अपने ऊपर महसूस करें जो आपके हाथों से होकर छाती के पूरे क्षेत्र में फिर से हीलिंग कर रहा है। लंग्स, रिबकेज, सारे ऑर्गन्स और जितनी ऊर्जा है सब कुछ अच्छी तरह ऊर्जान्वित हो रहे हैं। नकारात्मक ऊर्जा दूर होती जा रही है। अब मन में बोलें, लंग्स की हीलिंग पोजीशन पर पूरा शरीर और आभा मंडल संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण है। अब एक एक करके अपने दोनों हाथ अगली पोजीशन पर रख दें, लिवर और स्प्लीन। अब दिव्य ऊर्जा का प्रवाह अपने ऊपर होते हुए हाथों से होते हुए लिवर और स्प्लीन पोजीशन पर जाते हुए विजुअलाइज करें। नकारात्मक ऊर्जा को धुएं की तरह दूर जाते हुए विजुअलाइज करें और संतुलित सकारात्मक ऊर्जा पूरे शरीर में, सारे अंदरूनी अंगों में, एक एक सेल में जाते हुए विजुअलाइज करें।
अब मन में बोलें, लिवर और स्प्लीन की पोजीशन पर पूरा शरीर और आभा मंडल संतुलित सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण हो गए हैं। अब एक एक करके अपने हाथ अगली पोजीशन पर ले जाएं, पोजीशन इंटेस्टाइन्स पर। दिव्य प्रवाह को अपने ऊपर आते हुए महसूस करें जो आपके हाथों से होकर आंतों में, आंतों के आसपास के शरीर में और आभा मंडल में जा रहा है। नकारात्मक ऊर्जा दूर हो रही है, संतुलित सकारात्मक ऊर्जा वहां पर परिपूर्ण होती जा रही है। पूरे शरीर की तरह इस क्षेत्र में भी इस दिव्य ऊर्जा का प्रवाह हमेशा बना रहेगा, जो यहाँ पर हमेशा एक संतुलित सकारात्मक ऊर्जा को परिपूर्ण रखेगा। मन में बोलें, इंटेस्टाइन की हीलिंग पोजीशन पर पूरा शरीर और आभा मंडल संतुलित सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण है। एक एक सेल, सारे अंदरूनी ऑर्गन, सब कुछ संतुलित सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण है। अब एक एक करके अपने हाथ अगली पोजीशन पर ले जाएं, प्रोस्टेट एंड ओवरीज पर। पुरुष प्रोस्टेट के लिए हीलिंग करें और महिलाएं ओवरीज के लिए। इस पोजीशन पर पूरा शरीर और आभा मंडल संतुलित सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण होते हुए विजुअलाइज करते रहें। नकारात्मक ऊर्जा को धुएं की तरह दूर जाते हुए विजुअलाइज करें और चमकदार संतुलित दिव्य ऊर्जा को यहां पर परिपूर्ण होते हुए विजुअलाइज करें।
अब मन में बोलें, इस हीलिंग पोजीशन पर पूरा शरीर और आभा मंडल संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण हो गए हैं। अब एक एक करके अपने दोनों हाथ अगली पोजीशन पर ले जाएं, शोल्डर्स एंड बैक। दिव्य ऊर्जा के प्रवाह को अपने ऊपर आते हुए महसूस करें और अपने हाथों से कंधों के ऊपर और ऊपरी पीठ के ऊपर जाते हुए विजुअलाइज करते रहें। पूरी स्पाइन, सारी हड्डियां, स्पाइनल कॉर्ड, ऊपरी पीठ, हर चीज को संतुलित सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण होते हुए विजुअलाइज करते रहें। अगली पोजीशन पर जाने से पहले मन में बोलें, शोल्डर्स की हीलिंग पोजीशन पर पूरा शरीर और आभा मंडल संतुलित सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण है।
अब एक एक करके अपने दोनों हाथ अगली पोजीशन पर ले जाएं, किडनीज की पोजीशन पर। दिव्य शक्ति के प्रवाह को अपने हाथों से होकर किडनीज में, किडनीज के आसपास के सारे शरीर में और आभा मंडल में जाते हुए विजुअलाइज करें। नकारात्मक ऊर्जा को धुएं की तरह दूर जाते हुए विजुअलाइज करें और पूरे क्षेत्र को संतुलित सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण होते हुए कल्पना करते रहें। अब मन में बोलें, किडनीज, किडनीज के आसपास का पूरा शरीर और आभा मंडल सब कुछ संतुलित सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण है। अब एक एक करके अपने दोनों हाथ अगली पोजीशन पर ले जाएं, लोअर बैक पर। दिव्य ऊर्जा के प्रवाह को अपने ऊपर आते हुए विजुअलाइज करें और हाथों से होकर कमर के इस पूरे एरिया में फैलते हुए विजुअलाइज करें। नकारात्मक ऊर्जा को धुएं की तरह दूर होते हुए विजुअलाइज करें और संतुलित सकारात्मक ऊर्जा को भरते हुए कल्पना करते रहें। पूरे शरीर को और आभा मंडल को संतुलित सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण होते हुए कल्पना करते रहें।
मन में बोलें, लोअर बैक की पोजीशन पर पूरा शरीर और आभा मंडल संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण हो गए हैं। अब एक एक करके अपने दोनों हाथ टेलबोन की पोजीशन पर रख दें, एक के ऊपर एक। दिव्य ऊर्जा के प्रवाह को अपने ऊपर आते हुए महसूस करें और अपने हाथों से होते हुए टेलबोन एरिया में जाते हुए विजुअलाइज करते रहें। नकारात्मक ऊर्जा को धुएं की तरह दूर जाते हुए कल्पना करें और सकारात्मक ऊर्जा को पूरे टेलबोन एरिया में, मूलाधार चक्र में और आसपास के पूरे शरीर में भरते हुए विजुअलाइज करें। अब मन में बोलें, टेलबोन एरिया पर पूरा शरीर और आभा मंडल संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण हो गए हैं। अब दोनों हाथ दूसरी तरफ की बाजू के ऊपर रख दें, पोजीशन आर्म्स। नकारात्मक ऊर्जा को धुएं की तरह दूर जाते हुए कल्पना करें और बाहों में संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा को भरते हुए विजुअलाइज करें।
अब मन में बोलें, दोनों बाहों में, बाहों के आसपास के सारे शरीर में और आभा मंडल में संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा परिपूर्ण हो गई है। अब दोनों हाथ अगली पोजीशन पर ले आएं, जांघों पर, पोजीशन थाइज। दिव्य ऊर्जा के प्रवाह को अपने हाथों से होकर अपनी जांघों में और पूरे शरीर में, आभा मंडल में हर जगह जाते हुए विजुअलाइज करें। नकारात्मक ऊर्जा को धुएं की तरह दूर जाते हुए और संतुलित सकारात्मक ऊर्जा को अच्छी उज्जवल ऊर्जा में पूरे क्षेत्र में भरते हुए विजुअलाइज करें। मन में बोलें, जांघों के क्षेत्र में शरीर और आभा मंडल संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण है। अब दोनों हाथ अपने घुटनों के ऊपर रख दें। अब दिव्य ऊर्जा के प्रवाह को अपने हाथों से होते हुए घुटनों में जाते हुए विजुअलाइज करते रहें। पहले की तरह नकारात्मक ऊर्जा को धुएं की तरह दूर जाते हुए विजुअलाइज करें और घुटनों में चमकदार, संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा परिपूर्ण होते हुए विजुअलाइज करते रहें।
अब मन में बोलें, घुटनों की पोजीशन पर शरीर और आभा मंडल संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण है। अब एक एक करके अपने दोनों हाथ पिंडलियों पर रख लें, काफ मसल्स पर। अगर आप काफ मसल्स पर झुककर नहीं पहुंच सकते, अपनी कलाई को घुटने पर टिका दें और नीचे की ओर ऊर्जा भेजें। दिव्य ऊर्जा के प्रवाह को हाथों से होते हुए काफ मसल्स में जाते हुए विजुअलाइज करें। नकारात्मक ऊर्जा को धुएं की तरह दूर जाते हुए विजुअलाइज करें। इस क्षेत्र में शरीर और आभा मंडल में संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा परिपूर्ण होते हुए विजुअलाइज करें। लगातार प्रवाह पूरे शरीर को और आभा मंडल को ऊर्जान्वित कर रहा है। अब मन में बोलें, काफ मसल्स के क्षेत्र में शरीर और आभा मंडल संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण है।
अब दोनों हाथ अगली पोजीशन पर ले आएं, एंकल्स पर, टखनों पर। अगर आप हाथ टखनों तक नहीं ले जा सकते तो अपनी कलाई को घुटने पर टिकाकर नीचे की तरफ ऊर्जा भेजते रहें। यहां पर भी सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण होते हुए विजुअलाइज करें। नकारात्मक ऊर्जा को धुएं की तरह दूर जाते हुए विजुअलाइज करें। पूरे शरीर को और आभा मंडल को संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा की वृद्धि से परिपूर्ण होते हुए विजुअलाइज करें। मन में बोलें, एंकल्स के क्षेत्र में शरीर और आभा मंडल संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण है। अब एक एक करके अपने दोनों हाथ आखिरी पोजीशन पर रख दें, तलवों के नीचे, पोजीशन सोल्स। अगर हाथ वहां तक ना पहुंचे तो कलाइयों को घुटने पर टिकाकर हाथों से नीचे की ओर ऊर्जा भेजते रहें। तलवों के आसपास के शरीर और आभा मंडल में से नकारात्मक ऊर्जा धुएं की तरह दूर जाते हुए विजुअलाइज करें और दिव्य ऊर्जा आपसे होते हुए, हाथों से होते हुए इस क्षेत्र में परिपूर्ण होते हुए विजुअलाइज करें।
अब मन में बोलें कि पैरों के क्षेत्र में शरीर और आभा मंडल संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण हैं। अब अपने दोनों हाथ छाती के सामने नमस्ते पोजीशन में ले आएं। अपने पूरे अस्तित्व को, पूरे शरीर को, पूरे आभा मंडल को, सारी ऊर्जा को बहुत अच्छी ऊर्जान्वित स्थिति में विजुअलाइज करें। कल्पना करें कि आपका आभा मंडल ब्रह्मांड के अंत तक फैला हुआ है, हजारों सूर्य की रोशनी की तरह चमक रहा है, ऊर्जान्वित है, संतुलित है, सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण है। अब अपने दोनों हाथ को मुट्ठी की तरह बंद कर दें, तेज प्रवाह को स्वाभाविक प्रवाह में लाने के लिए। दिव्य ऊर्जा का प्रवाह आपके ऊपर हमेशा बना रहेगा, हमेशा आपकी ऊर्जा को परिपूर्ण रखेगा। संतुलित और सकारात्मक ऊर्जा हमेशा आपके साथ रहेगी। यह दिव्य ऊर्जा है, इसमें कभी कमी नहीं हो सकती। ध्यान समाप्त करने से पहले आपने जिस किसी को भी प्रार्थना अर्पण करी थी उन सबको फिर से याद करें और उनको धन्यवाद करें, अपना धन्यवाद करें। आपने जाने या अनजाने में कभी भी किसी के लिए कोई भी नकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न करी हो, उन सब से क्षमा मांगे। और जिस किसी ने आपके लिए कभी भी जाने या अनजाने में कोई भी नकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न करी हो, उन सब को क्षमा करें। सबका धन्यवाद और नमस्कार करते हुए अब धीरे धीरे अपनी स्वाभाविक चेतना में आ जाएं। ईश्वर आपके जीवन को स्वस्थ, सुखद, समृद्ध, अच्छे रिश्तों में प्रेमपूर्ण और सफल बनाए। इस ध्यान का उपयोग करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।